जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस के प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपने अपडेट की हम शुरुआत करने वाले हैं Tata ग्रुप को लेकर आई एक बड़ी अपडेट से। आप सबने हाल ही में देखा कि Tata ग्रुप के द्वारा मोरक्को के साथ अभी हाल ही में जो व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म है, इनकी डील को फाइनलाइज किया गया और इसमें बहुत सारे देश हैं जो Tata के द्वारा बनाई गई व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म और उससे संबंधित जो दूसरे वेरिएंट्स हैं इनको लेकर इंटरेस्टेड है। लेकिन इसी बीच एक बड़ी रिपोर्ट सामने आ रही है, जहां पर मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि Tata ग्रुप के द्वारा रिसेंटली Greece को एक प्रेजेंटेशन सामने रखी गई है, जो कि एक ऑनलाइन प्रेजेंटेशन थी, जहां पर Tata ग्रुप ने अपने जो मिलिट्री जो वेपन सिस्टम है ये सामने रखे हैं और जो transport व्हीकल है इसको प्रेजेंटेशन में प्रस्तुत किया है। माना जा रहा है कि इस समय जो व्हील्ड आर्मर प्लेटफॉर्म जैसे अभी जो दूसरे प्लेटफॉर्म है ये तमाम देशों की नज़र में है और बहुत जल्दी एक जो बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है इनको लेकर और भी साइन हो सकता है। और इस चीज़ का प्रमाण है कि भारत की जो डिफेंस टेक्नोलॉजी है और प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ हैं डिफेंस सेक्टर में कितना अच्छा काम कर रही हैं। हमारी अगली बड़ी अपडेट EndureAir को लेकर आ रही है। दोस्तों, EndureAir सिस्टम का नाम आप सबने सुना होगा और इनके द्वारा जो Sabal 20 ड्रोन है इसके बारे में भी आपने कई बार सुना होगा। तो इसको लेकर एक बड़ी रिपोर्ट सामने आई है। EndureAir ने एक ट्वीट के माध्यम से अवगत करवाया है कि उन्होंने जो Sabal ड्रोन है ये भारतीय सेना को डिलीवर कर दिया है। दरअसल Sabal 20 की बात करें तो ये एक मिलिट्री अनमैन्ड एरियल व्हीकल है जो चिनूक हेलीकॉप्टर से इंस्पायर्ड है। जी हाँ, ये एक fully autonomous high stability tandem rotor configuration में उड़ने वाला ड्रोन है जो कि एरियल लॉजिस्टिक के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। और अगर हम बात करें इन ड्रोन की तो सियाचिन ग्लेशियर जैसे जो इलाके हैं वहाँ पर जो क्रिटिकल लॉजिस्टिक डिलीवरी है वो करने में सक्षम है। अगर हम इस ड्रोन की बात करें तो ये एक advance electric vertical take off और लैंडिंग अनमैन्ड एरियल व्हीकल है जो कि एरियल लॉजिस्टिक को ध्यान में रखकर बनाया गया है। ये तकरीबन 20 किलोग्राम तक के जो पेलोड है उनको कैरी करने में सक्षम है। और ये जो ड्रोन है ये फिलहाल तो भारतीय सेना को डिलीवर किया जा चुका है और आने वाले भविष्य में इस प्रकार के जो और ड्रोन्स हैं इनके ऑर्डर्स प्लेस किए जाएंगे। हमारी अगली बड़ी अपडेट Zorawar Ligh tank को लेकर आ रही है। Zorawar Ligh tank जिसको एक रिकॉर्ड समय पर तैयार किया गया है, इसको लेकर मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि Zorawar Ligh tank अपने high-altitude trial के लिए Nyoma Ladakh पहुंच चुका है, जहां पर अब इसके सिलसिलेवार जो high-altitude trial हैं ये शुरू किए जाएंगे। आपको बता दें कि Zorawar Ligh tank भारतीय थल सेना की उस रिक्वायरमेंट का हिस्सा है जब भारत और चीन के बीच में गतिरोध चरम में था और उस दौरान भारत को लाइट टैंक्स की रिक्वायरमेंट महसूस हुई और फिर Zorawar Light Tank प्रोग्राम की शुरुआत करी गई। इस समय ये जो टैंक है ये अपने इंटरनल ट्रायल्स को लगभग कंप्लीट कर चुका है और अब यहाँ पर इसके जो on ground high-altitude trials हैं ये शुरू किए जाएंगे। इसके बाद अलग-अलग टेरेन्स में इनके ट्रायल को वैलिडेट करने के बाद जो इनका मास प्रोडक्शन है वो शुरू किया जाएगा और ये टैंक भारतीय थल सेना को ज्वाइन करना शुरू कर देंगे। हालांकि आपको बता दें कि इसमें बहुत सारे जो एडवांस टेक्नोलॉजीज हैं वो इस्तेमाल करी गई हैं, जिसमें tank guided missile, loitering munition, active protection system और भी दूसरी टेक्नोलॉजी शामिल है। और ये भारतीय थल सेना को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी फिलहाल तो आ रहा है। हमारे अगली बड़ी अपडेट आ रही है Spain की Navantia को लेकर। Navantia अपने S-80 class submarine में जो hydrogen propulsion system AIP है, यानी एयर इंडिपेंडेंट propulsion system है, इसकी फिटिंग को पूरा कर चुका है। AIP System को नाम दिया गया है बेस्ट, यानी Bio-Ethanol Stealth Technology. ये एक innovative energy production plant है जो कि सबमरीन को अलाउ करता है कि जब वो पानी के अंदर हो यानी submerged हो तब भी वो अपनी बैटरी को recharge कर सकती हैं और इन्हें एक नियमित समय अंतराल पे जो सरफेस है वहां पर आने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि सबमरीन के केस में आप सब जानते हैं कि जब सबमरीन सरफेस पर होती है तो इनके डिटेक्ट किए जाने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं और वो उस समय जो युद्धक पोत हैं या फिर जो दूसरे एयरक्राफ्ट हैं उनका आसान टारगेट बन सकती है। लेकिन ये जो एडवांस इक्विपमेंट है ये submerged होने के बाद भी अलाउ करता है कि जो सबमरीन है वो अपनी बैटरी को चार्ज कर सकती है। अब अगर हम दूसरे इक्विपमेंट की बात करें जो कि इस समय दूसरे नौसेना में ऑपरेशनल है, Navantia का जो AIP System है ये थर्ड जनरेशन सिस्टम है जिसको स्टोर्ड hydrogen की जरूरत नहीं पड़ती, जिसको ऑनबोर्ड स्टोर करना पड़े, बल्कि ये अपने डिमांड के हिसाब से जनरेट कर सकती है। अब आपको बता दें कि ये जो AIP System और S-80 class की सबमरीन है ये भारत की प्रोजेक्ट 75 आई में भी ऑफर करी गई है और भारत इस समय इस पूरे प्रोग्राम को क्लोजली मॉनिटर कर रहा है, क्योंकि प्रोजेक्ट 75 आई की जहां तक बात रही तो ये प्रोग्राम काफ़ी लंबा खिंचता जा रहा है और इसमें कोई बड़ा ब्रेक थ्रू अभी तक हमें देखने को नहीं मिला है। लेकिन हम आशा करेंगे कि बहुत जल्दी प्रोजेक्ट 75 आई में हमें जो बड़ी अपडेट्स हैं वो देखने को मिल जाएं और इस फाइनेंशियल ईयर के पहले भी कुछ बड़े सरप्राइजेज हैं जो देखने को मिल सकते हैं। हमारी अगली बड़ी अपडेट स्पुतनिक को लेकर आ रही है। स्पुतनिक इंडिया की रिपोर्ट में एक ऐसी चौंकाने वाली बात सामने आई है जिसने इस समय सोशल मीडिया पर बहुत बड़ी डिबेट को ट्रिगर कर दिया है और यह है तेजस मार्क वन ए में Russian engine को इंटीग्रेट करना। आपको बता दें कि ये रिपोर्ट थोड़ा कंफ्यूजिंग है और इसको लेकर के बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं वो कंफ्यूज हो चुके हैं। आइए जानते हैं पूरा मामला क्या है। इस समय डॉक्टर डी के सुनील जो कि चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के, वो रशिया के विजिट पर हैं। और अगर हम स्पुतनिक इंडिया की रिपोर्ट की बात मानें तो उन्होंने जो इंजन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है उसका दौरा किया है और स्पुतनिक इंडिया की रिपोर्ट में बताया गया है कि एचएएल ने अपने कंसर्न्स को सामने रखा है, जहां पर संभावित एक वर्ष की जो डिले है तेजस मार्क वन ए की डिलीवरी में, इसको भी वहां पर चिन्हित किया गया है। अब यहां पर वजह साफ है कि जनरल इलेक्ट्रिक इंजन की डिलीवरी नहीं कर पा रहा है और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के ऊपर जो दबाव है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और ऐसे में आने वाले भविष्य में जो दूसरे देशों पर निर्भरता है उसको कम करने के लिए एचएएल हर संभव प्रयास करने के लिए तैयार है। और ऐसे में जो इंजन मैन्युफैक्चरिंग ऑप्शंस हैं उनके तरफ भी एचएएल के तरफ से देखा जा रहा है ताकि फ्यूचर इंडियन एयरक्राफ्ट में उनका इस्तेमाल किया जा सके। लेकिन यहाँ पर तेजस मार्क वन ए से इस पूरी रिपोर्ट को जोड़कर देखा जा रहा है। देखिए, रिपोर्ट काफ़ी ज़्यादा सर्कुलेट होने का कारण ये भी है कि तेजस में जो F four zero four engine इस्तेमाल किए जाने हैं इनकी डिलीवरी हो नहीं रही है और फ्रस्ट्रेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। और इसीलिए जो डिफेंस एंथुजियास्ट और एनालिस्ट हैं वो लगातार इस चीज़ पे जोर दे रहे हैं कि या तो हमें इंडिजिनस ऑप्शन की तरफ जाना चाहिए या फिर हमें Russian engine पे स्विच करना चाहिए। लेकिन आपको बता दें कि फिलहाल तेजस मार्क वन ए से इन सारे प्रोग्राम्स को जोड़कर देखना एक बेईमानी होगी, क्योंकि अगर हम तेजस मार्क वन की रिक्वायरमेंट की बात करें तो भी रशिया में कोई भी ऐसा इंजन नहीं है जो तेजस मार्क वन ए के लिए सूटेबल हो। हाँ, आपको बता दें कि कुछ लोग ए एल थर्टी वन का नाम जोड़कर देख रहे हैं तो ए एल थर्टी वन के डायमेंशंस पूरे तरीके से अलग हैं।
वो एक बड़ा इंजन है और अगर उसको भारत ने इंटीग्रेट करने का सोचा भी तो तेजस पे बहुत सारे एक्सटेंसिव मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे और सिलसिलेवार टेस्टिंग से इसको गुजारना पड़ेगा और इसके जो एरोडायनेमिक प्रॉपर्टीज़ हैं और दूसरी प्रॉपर्टीज़ हैं उनका ध्यान भी रखना पड़ेगा और उसमें जो मॉडिफिकेशन है और टेस्टिंग है वो चार से पाँच वर्षों का समय ले सकती है। और ऐसे में अब आप खुद सोचिए कि क्या इस समय इंडियन एयरफोर्स इस चीज़ को अफोर्ड कर सकती है, क्या एच एल इस चीज़ को अफोर्ड कर सकती है? इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पर अभी आप ये सोचिए ही मत कि तेजस मार्क वन ए में इंजन स्वैपिंग की बात चल रही है। ये जो बात हुई है यह भविष्य को लेकर हुई है। भविष्य में भारतीय वायुसेना के लिए तेजस मार्क टू और एमका जैसे प्रोग्राम आगे बढ़ेंगे और ऐसे में जो रशियन असिस्टेंस है और को प्रोडक्शन है इंजन का, ये भारत के लिए हितकर साबित हो सकता है। लेकिन अभी भी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे बहुत सारी चीज़ों का स्पष्टीकरण आना बाकी है और जो कन्फ्यूज़न है वो लगातार बढ़ती जा रही है। इसलिए सलाह तो हम यही देंगे कि जब तक एच एल की आधिकारिक रिपोर्ट नहीं आती है या कोई बड़ी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट सामने नहीं आता, तब तक आप ये कोई निष्कर्ष पे मत पहुंचिए कि इंजन स्वैपिंग की बात चल रही है। हाँ, ये बात अलग है कि स्पुतनिक इंडिया एक ट्रस्टेबल सोर्स है जो कि काफ़ी पक, जो पुख्ता रिपोर्ट है वो सामने रखता है। तो स्पुतनिक इंडिया की रिपोर्ट में ये चीज़ ज़रूर बताई गई है कि भारतीय वायुसेना के फाइटर जेट के लिए जो इंजन के ऑप्शन है वो एक्सप्लोर किए जा रहे हैं, लेकिन अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये चीज़ें कंफर्म नहीं है कि वो एयरक्राफ्ट कौन सा होगा। तेजस मार्क वन का नाम लिया गया है, लेकिन उसमें वो चीज़ें जो बताई गई स्पुतनिक इंडिया में, अगर आप उस इंटरव्यू को सुनेंगे तो स्पुतनिक इंडिया की रिपोर्ट में ये चीज़ें सिर्फ कही गई हैं कि भारत तेजस मार्क वन ए में इंजन डिलीवरी से परेशान है और ऐसे में भारत ऑप्शंस की तरफ देख रहा है। लेकिन उसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि तत्काल हमें जो इंजन स्वैपिंग है वो होती दिखाई पड़ेगी, क्योंकि ए एल थर्टी वन या R D ninety three M A जैसे जो इंजन है इनका अगर हमने सोचा भी तो हमें जो बदलाव है वो करने पड़ेंगे। तो देखते हैं आगे चल के हमें क्या देखने को मिलता है। और इसीलिए हम लोग कह रहे हैं कि जो रशियन राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, इनका भारत दौरा काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि उनके इस दौरे के दौरान कई महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो स्पष्ट हो जाएंगी। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।